नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आज मैं आपसे बात करूंगा HIV and AIDS के बारे में। यहाँ पे इसका ओवरव्यू दिया गया है, नीचे यहाँ पे इसके साइन एंड सिम्टम्स दिए गए हैं और इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है वो भी यहाँ पे दिखाया गया है एंड रिस्क फैक्टर्स के बारे में हम बात करेंगे और इसका treatment क्या है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं आगे वीडियो में। तो यहाँ पे शुरुआत करेंगे अपनी वीडियो की। हम सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे दिया गया है ओवरव्यू, ठीक। ओवरव्यू में इसमें पढ़ेंगे हम क्या दिया गया, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। इसमें दिया गया है Human Immunodeficiency Virus, जिसको हम HIV बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है HIV का? Human Immunodeficiency Virus, ठीक है। Is an infection that attacks the body's immune system. ये एक ऐसा इन्फेक्शन होता है HIV का जो क्या करता है, बॉडी की इम्यून सिस्टम पे अटैक करता है, ठीक है, समझ गए आप। आगे यहाँ पे क्या दिया गया, acquired immunodeficiency syndrome AIDS. जो AIDS होता है, AIDS जो जानते हैं सभी लोग, AIDS का फुल फॉर्म क्या होता है, acquired immunodeficiency syndrome, ठीक है। Is the most advanced stage of the disease, ठीक है। अगर किसी को HIV infection फैलता है तो जो उसका मोस्ट एडवांस्ड स्टेज होता है वो AIDS होता है, ठीक है। उसको AIDS होगा जब अगर उसका मोस्ट एडवांस स्टेज में वो पहुंच गया HIV के, तो फिर उस पर्सन को AIDS हो जाता है, ठीक है। ये हो गया। आगे यहाँ पे देखेंगे दिया गया HIV targets the body's white blood cells. HIV क्या करता है, जो HIV virus होता है वो बॉडी की क्या करता है, जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स को टारगेट करता है, ठीक है। वीकनिंग the immune system, जब ये वाइट ब्लड सेल को टारगेट कर लेता है HIV, तो क्या होता है, इम्यून सिस्टम बॉडी का कमजोर हो जाता है, वीक हो जाता है, ठीक है। This makes it easier to get sick with diseases like tuberculosis, infections and some cancers. जब ये क्या कर लेगा, वाइट ब्लड सेल को टारगेट कर लेगा, इम्यून सिस्टम हमारा वीक हो जाएगा, तो फिर बहुत आसानी हो जाएगी किन डिजीजेस के लिए, जैसे ट्यूबरक्लोसिस हो गई, ठीक है, यहाँ पे ये दिया गया है, and other types of infections हो गए एंड सम कैंसर्स हो गए, उनके लिए क्या हो गया, बहुत आसान हो गया। अगर ये वाइट ब्लड सेल को टारगेट कर लिया इसने, इम्यून सिस्टम वीक कर दिया, तो फिर ये बीमारी बहुत ही आसानी से फैल सकती है, ठीक है। HIV is spread from the body fluids of an infected person. HIV क्या होता है, कैसे फैलता है, किसी इन्फेक्टेड पर्सन के बॉडी फ्लूइड से फैल सकता है, ठीक है, इंक्लूडिंग ब्लड, जिसमें कि ब्लड इंक्लूड होता है, ब्लड से भी फैल सकता है, एंड ब्रीस्ट मिल्क से फैल सकता है, सीमेन एंड वजाइनल फ्लूइड से फैल सकता है। It is not spread by kisses, ये किस करने से नहीं फैलता है, हग करने से नहीं फैलता है, एंड शेयरिंग फूड से नहीं फैलता है। It can also spread from a mother to her baby, ठीक है, ये मदर से बेबी में भी फैल सकता है। अब यहाँ पे नेक्स्ट है, HIV can be treated and prevented with anti retroviral therapy, जिसको हम ART के नाम से जानते हैं, ART, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी, ठीक है। HIV को ट्रीट किया जा सकता है एंड प्रिवेंट किया जा सकता है ART के थ्रू, ठीक है।
Untreated HIV can progresses to AIDS. जो अनट्रीटेड HIV जिसको ट्रीट नहीं किया गया है वो क्या करेगा, आगे फिर AIDS होगा उससे, ठीक है, AIDS कर देगा वो। ऑफ्टन आफ्टर मैनी ईयर्स, कई सालों में धीरे धीरे फिर AIDS तक वो पहुंचा देगा अगर किसी पर्सन का HIV ट्रीट नहीं किया गया तो, ठीक। ये तो हमने इसके जनरल सा ओवरव्यू एक इसका समझ लिया। अब आगे हम जाएंगे, इसमें इसके साइन एंड सिम्टम्स दिए गए हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे साइन एंड सिम्टम्स की। ये हो गया साइन एंड सिम्टम्स, ठीक। इसमें क्या क्या दिया गया देखते हैं। The symptoms of HIV vary depending on the stage of infection, ठीक। इसमें दिया गया जो इसके सिम्टम्स होते हैं HIV के वो वेरी कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द स्टेज, कौन सी स्टेज में चल रहा है इस पे सिम्टम्स वेरी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दिया गया the disease spreads more easily in the first few months after person is infected. अगर कोई पर्सन इन्फेक्टेड हुआ है तो उसके जो फर्स्ट फ्यू मंथ्स होते हैं, शुरुआती कुछ महीने होते हैं, उसमें ज़्यादा स्प्रेड होने का इसको चांस रहता है इस डिजीज़ का, ठीक है। But many are unaware of their status until the later stages. लेकिन बहुत लोगों को क्या होता है कि वो अनअवेयर होते हैं, वो इस चीज़ से अवेयर नहीं होते हैं जब तक वो लेटर स्टेजेस में नहीं पहुंच जाते हैं, ठीक है। In the first few weeks after being infected people may not experience symptom. जब उनका फर्स्ट वीक होता है जिसमें वो इन्फेक्टेड होते हैं, उसके फर्स्ट वीक में उनको कोई भी ऐसा सिम्टम्स एक्सपीरियंस नहीं होता है जिससे पता चल पाए, ठीक है। Others may have an influenza like illness including, किसी किसी में इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस हो सकती है, जैसे कि उसमें क्या क्या सिम्टम्स रहेंगे उसके, fever, headache, rash, sore throat वगैरह, ये सब देखने को मिल सकता है, ठीक है। The infection progressively weakens the immune system. जो इन्फेक्शन होता है वो इम्यून सिस्टम को वीक करते जाता है, ठीक है। This can cause other sign and symptoms, जिससे क्या होता है फिर अदर साइन एंड सिम्टम्स दिखने लगते हैं, जैसे कि क्या होता है swollen lymph nodes, weight loss, fever, diarrhoea, cough, ये सारे सिम्टम्स फिर नजर आने लगेंगे धीरे धीरे, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या देखेंगे, इसके और भी सिम्टम्स दिए गए हैं कुछ। Without treatment people with HIV infection can also develop severe illnesses. जिन पर्सन्स को HIV है उनका treatment नहीं किया गया है तो उनमें क्या हो सकता है, डेवलप हो सकता है सीवियर इलनेस, ठीक है। जैसे कि क्या दिया गया है, tuberculosis, cryptococcal meningitis, severe bacterial infection and cancers such as lymphomas and Kaposi's sarcoma, ठीक है। ये सीवियर इलनेसेस उसमें डेवलप हो सकती है जिन HIV इन्फेक्टेड पर्सन्स में treatment नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये सारे हमने पढ़ लिए यहाँ पे साइन एंड सिम्टम्स। आगे हम देखते हैं क्या दिया गया है इसमें। HIV causes other infections to get worse such as hepatitis C, hepatitis B and mpox. HIV अगर है तो फिर अदर इन्फेक्शंस को भी वर्स कर सकता है, जैसे कि hepatitis C, hepatitis B and mpox को, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे ट्रांसमिशन दिया गया है, ठीक। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे दिया गया है ट्रांसमिशन।
अब यहाँ पे देखेंगे क्या दिया गया ट्रांसमिशन में। HIV can be transmitted via the exchange of a variety of body fluids. Body fluid से तो होता ही है from people living with HIV. अगर किसी पर्सन के एच आई वी है और उसके बॉडी फ्लूइड से कोई भी दूसरा कॉन्टैक्ट में आता है तो फिर उसको भी पूरा चांस है एच आई वी होने का। Such as blood, breast milk, semen and vaginal secretions. जैसे कि कोई भी इन्फेक्टेड पर्सन है उसके ब्लड के कांटेक्ट में आने से, ब्रेस्ट मिल्क के, सीमेन के एंड वजाइनल सिक्रेशंस के कांटेक्ट में आने से ये दूसरे को होने का पूरा रिस्क रहता है, ठीक है। HIV can also be transmitted during pregnancy. HIV जो होता है प्रेगनेंसी के दौरान भी ट्रांसमिटेड हो सकता है and delivery to the child, और डिलीवरी के समय भी इसका पूरा चांस है ट्रांसमिट होने का, ठीक है। People can not become infected through ordinary day to day contact such as kissing. इसमें क्या होता है, किसमें चांस नहीं होता है इसके ट्रांसमिशन का, जैसे कि किसिंग में चांस नहीं है, हगिंग में नहीं है, शेकिंग हैंड्स में नहीं है और शेयरिंग पर्सनल ऑब्जेक्ट्स में भी इसका चांस नहीं है एंड फूड एंड वाटर में नहीं है। अगर आप फूड एंड वाटर शेयर करते हैं तो ट्रांसमिशन होने का इसका चांस नहीं है एचआईवी का, ठीक है। नेक्स्ट है, it is important to note that people with HIV, ये ध्यान देने की जरूरत है यहाँ पे जो एचआईवी से इन्फेक्टेड पीपल हैं who are taking ART, जो एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी जो मैंने पहले बताया था, अगर उसको ले रहे हैं पीपल जो भी इन्फेक्टेड हैं and have undetectable viral load do not transmit HIV to their sexual partners, ठीक है। और उनमें अनडिटेक्टेबल वायरल लोड है तो वो अपने पर्सन्स में एचआईवी नहीं ट्रांसमिट कर सकते, ठीक है। Early access to ART and support to remain on treatment is therefore critical not only to improve their health of people with HIV but also to prevent HIV transmission, ठीक। ये हो गया ट्रांसमिशन के बारे में यहाँ पे हमने पढ़ लिया। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट जाते हैं तो इसके दिए गए हैं रिस्क फैक्टर्स, ठीक है। कहाँ कहाँ पे इसका ज़्यादा रिस्क है, किसको किसको इसका ज़्यादा रिस्क है, ठीक है। तो उसके बारे में यहाँ पे हम पढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे दिया गया ये हो गया रिस्क फैक्टर हमारा। अब देखते हैं क्या दिया गया पहले। Behaviours and conditions that put people at greater risk of contracting HIV include. इसमें क्या क्या ऐसे बिहेवियर्स एंड कंडीशंस हैं जो कि ज़्यादा रिस्क में डालते हैं एचआईवी के लोगों को, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है हैविंग कंडोमलेस एनल और वजाइनल सेक्स। जो लोग विदाउट कंडोम सेक्स करते हैं एनल या फिर वजाइनल सेक्स, तो उनमें ज़्यादा ये रिस्क रहता है एचआईवी होने का। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है having another sexually transmitted infections, जिसको हम एसटीआई बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, such as syphilis, herpes, chlamydia, gonorrhoea and bacterial vaginosis, ठीक है। तो ये अगर अदर उसको एसटीआई है, अदर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, तो उसको भी चांस रहता है एचआईवी होने का, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है engaging in harmful use of alcohol and drugs in the context of sexual behaviour, ठीक है, इसमें भी चांस रहता है, रिस्क फैक्टर है ये। नेक्स्ट दिया गया है sharing contaminated needles, syringes and other injecting equipment. अगर कंटामिनेटेड निडल्स शेयर होती हैं एक दूसरे से, सिरिंजेस शेयर होती हैं एंड इंजेक्टिंग इक्विपमेंट जो है एक दूसरे से शेयर होते हैं तो इसमें पूरा चांस रहता है एचआईवी होने का। And drug solutions when injecting drugs, ठीक है। तो ऐसे समय में क्या होता है, ये बहुत ही बड़ा रिस्क फैक्टर है। अगर कोई शेयरिंग एक दूसरे से हो जाती है, किसी पर्सन में किसी की लगाई हुई निडल किसी दूसरे में प्रिक होती है या लगाई जाती है उससे इंजेक्शंस, तो फिर इसमें पूरा रिस्क रहता है एचआईवी होने का, अगर कोई भी पर्सन एचआईवी पॉजिटिव था तो, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट दिया गया है क्या, रिसीविंग अनसेफ इंजेक्शंस। जैसे अनसेफ इंजेक्शंस किसी पर्सन को दिए जाते हैं उससे वो उसका रिस्क फैक्टर है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स से भी इसका रिस्क रहता है, एंड टिश्यू ट्रांसप्लांटेशन से, and medical procedures that involve unsterile cutting और पियर्सिंग, ठीक है, and experiencing accidental needle stick injury, इससे भी रहता है। जो एक्सीडेंटल निडल स्टिक इंजरी होती है उससे भी रिस्क रहता है एचआईवी होने का, इंक्लूडिंग अमंग हेल्थ वर्कर्स। जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको भी ये काफ़ी रिस्क रहता है क्योंकि हॉस्पिटल्स में काम करते हैं तो निडल स्टिक इंजरी होना आम बात होती है हॉस्पिटल्स में, तो फिर उनको भी ये रिस्क फैक्टर में वो भी आ जाते हैं, तो उनको भी रिस्क रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम आगे जाएंगे तो इसका treatment दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे इसका treatment. Treatment में क्या क्या दिया गया है यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे यहाँ दिया गया there is no cure for HIV infection. सबसे पहले देखिए यही दिया गया है, there is no cure, कोई इसका क्योर नहीं है, ठीक है, no cure for HIV infection, ठीक। अब आगे दिया गया it is treated with anti retroviral drugs. ये कैसे ट्रीट किया जाता है, जैसे कि मैंने पहले बताया एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स से ये ट्रीट किया जाता है, ठीक है। Which stop the virus from replicating in the body. ये क्या करता है, स्टॉप कर देता है वायरस को रेप्लिकेट करने से बॉडी के अंदर, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट क्या दिया गया है, करंट एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी जिसको एआरटी बोलते हैं, does not cure HIV infection, ठीक है, but allows a person's immune system to get stronger. जो करंट एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी है जिसको हम एआरटी बोलते हैं, डज not cure, वो क्योर नहीं करता है एचआईवी इन्फेक्शन से, ठीक है। डज not, देखिए यहाँ पे दिया गया है cure HIV infection, but क्या करता है, अलाउ करता है एक पर्सन के इम्यून सिस्टम को कि वो मजबूत रहे, ठीक है, मजबूत करने में वो मदद करता है। This helps them to fight other infection, जिससे क्या होता है कि बॉडी अगर इम्यून सिस्टम मजबूत रहेगा तो फिर क्या करेगा, अदर इन्फेक्शन से फाइट करने में सक्षम रहेगी बॉडी, ठीक। तो ये हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया currently ART must be taken every day for the rest of a person's life. ART कैसे लेना होता है कि एवरी डे लेना होता है। देखिए पर्सन जब तक लाइफ है तब तक एआरटी लेते रहना होता है, जो एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स होती हैं, ठीक है। अब आगे यहाँ दिया गया ART lowers the amount of virus in a person's body. ये क्या करता है, एआरटी जो ड्रग्स होता है वो क्या करता है, ये वायरस के अमाउंट को कम करता है बॉडी में, किसी भी पर्सन की बॉडी में, ठीक है। This stops symptoms and allows people to live a full and healthy life. इससे क्या होता है कि ये सिम्टम्स को स्टॉप करता है एचआईवी के एंड अलाउ करता है पीपल्स को हेल्दी लाइफ जीने के लिए, ठीक है। People living with HIV who are taking ART and who have no evidence of virus in the blood will not spread the virus to their sexual partners, ठीक है। जो पर्सन्स क्या करते हैं, ART ले रहे हैं, ठीक है, और उनमें कोई भी एविडेंस नहीं है कि उनके अंदर जो वायरस है HIV का वो है, कोई एविडेंस ऐसा नहीं है, evidence of virus in the blood, उनके ब्लड में कोई वायरस नहीं है, ठीक है, वो अपने सेक्सुअल पार्टनर्स को क्या करेंगे, HIV ट्रांसमिट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ होती है treatment अगर कोई ART का ले रहा है। प्रेग्नेंट वुमेन विद HIV, एक वुमेन है जो HIV जिसको है और वो प्रेग्नेंट है, ठीक है, should have access to and take ART as soon as possible. उसको क्या करना है, ART जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी चालू करना है। This protects the health of the mother, ये क्या करेगा, मदर की हेल्थ को प्रोटेक्ट करेगा। And will help prevent HIV from passing to the foetus before birth. वो क्या करेगा, बर्थ से पहले, जन्म से पहले बच्चे में HIV होने से रोकेगा, ठीक है, और to the baby through breast milk, ठीक है। Anti retroviral drugs given to people without HIV, अगर किसी को HIV नहीं है उसको एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स दिया जा रहा है तो फिर क्या करेगा, वो AIDS नहीं होने देगा आगे, HIV उसको नहीं होगा, ठीक है, कैन प्रिवेंट द डिजीज, ठीक। अब यहाँ नेक्स्ट है when given before possible exposure to HIV, अगर HIV के पॉसिबल एक्सपोजर से पहले ही दिया जाता है एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी, ठीक है, तो क्या होता है, it is called pre exposure prophylaxis, इसको क्या बोलते हैं, PREP, जिसको हम बोलते हैं प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस, ठीक है। And when after an exposure, अगर एक्सपोजर हो जाता है HIV का, it is called post exposure prophylaxis, इसको क्या बोलते हैं, PEP, ठीक। People can use PrEP और PEP when the risk of contracting HIV is high. जहाँ पे HIV का रिस्क हाई है वहाँ पे लोग यूज़ कर सकते हैं प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस या फिर पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस तो लेना ही होता है, ठीक है। People should seek advice from a clinician when thinking about using PrEP और PEP, लेकिन ये लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से एडवाइस ज़रूर लेना है, ठीक है। तो ये हमने treatment की बात कर ली। अब यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें हमने यहाँ पे समझ ली अच्छे से, treatment हो गया इसमें, इसका रिस्क फैक्टर देख लिया है, ट्रांसमिशन देख लिया एंड साइन एंड सिम्टम्स हो गया, ओवरव्यू तो हमने देख ही लिया था HIV and AIDS का, ठीक है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, टॉपिक समझ में आया होगा, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर मैं आता रहता हूँ।